नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे RIB FRACTURES के बारे में। तो अगर आप रिब्स देखें तो ये आगे से पीछे तक जाते हैं और लंग्स को, हार्ट को और अदर इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करते हैं। तो जो फर्स्ट सेवन रिब्स होते हैं इन्हें ट्रू रिब्स कहा जाता है, क्योंकि ये पीछे वर्टिब्रा के ट्रांसवर्स प्रोसेस से आगे कॉस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन तक आर्टिकुलेट करते हैं और एक केज फॉर्म करते हैं। जो एट टू ट्वेल्व रिब्स है उसे हम फॉल्स रिब्स कहते हैं, क्योंकि वो एंटीरियरली कम्युनिकेट नहीं करते बोन के साथ, सिर्फ पीछे बोन में उनका कांटेक्ट होता है। और जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ रिब है उन्हें फ्लोटिंग रिब कहते हैं, क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं और इनका एक्सकर्शन ब्रीदिंग के टाइम ज़्यादा होता है। तो कई पेशेंट ओपीडी में आते हैं क्लिनिकल प्रैक्टिस में, कभी उन्हें स्नीजिंग का या कॉफिंग का बाउट ज़्यादा हो गया, फ्रैक्चर हो गया, या हल्का सा कहीं गिर गए और चेस्ट वॉल टच हो गया कोई हार्ड ऑब्जेक्ट पे, तो एक या दो रिब क्रैक हो जाते हैं। ये ओपीडी सिनेरियो है। दूसरे high velocity injuries होते हैं जो आप बड़े हॉस्पिटल्स में कैजुअलिटी में देखते हो, जहां मल्टीपल RIB FRACTURES हो सकते हैं और सीवियर इंजरी हो सकती है, which can even damage organs जो चेस्ट के अंदर हैं वो। तो पहले हम बात करते हैं सिंपल अनडिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर्स के बारे में। जो सिंपल अनडिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर्स होते हैं, कभी-कभी अगर आप पैल्पेट करो तो काफ़ी पेन होता है पेशेंट को। पेशेंट को अगर आप बोलो डीप ब्रेथ लो या कॉफ करें तो उनको बहुत पेन होता है। लेकिन कभी-कभी ये फ्रैक्चर्स अगर आइसोलेटेड अनडिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर्स हो तो एक्सरे पे क्लियरली दिखते नहीं। पर ट्रीटमेंट आपको रिब फ्रैक्चर का करना चाहिए और पेशेंट तीन से पाँच हफ्ते में सेटल हो जाता है। तो वरी वाले फ्रैक्चर्स कौन से हैं? पहले हम बोला करते थे RIB FRACTURES में सर्जरी नहीं लगती, लेकिन आजकल सर्जरी इंक्रीज हो रही है क्योंकि पेशेंट रिकवरी हमें फास्ट चाहिए। ओल्डर पेशेंट्स में जब भी मल्टीपल RIB FRACTURES होते हैं, अगर वो डीप ब्रेथ नहीं ले सकते या तो वो कॉफ नहीं कर सकते, ब्रीदिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, तो उन्हें निमोनिया वगैरह भी हो जाता है, हॉस्पिटल स्टे बढ़ जाता है और रिकवरी में बहुत टाइम लग जाता है।
तो सर्जिकल इंडिकेशंस क्या होती है जब flailchest हो जाता है? अगर तीन से ज़्यादा रिब्स दो हिस्से में फ्रैक्चर हुए हैं और एक सेगमेंट जो चेस्ट का है वो सेपरेटली मूव करने लगता है, जब आप सांस अंदर लेते हो और सांस बाहर लेते हो तो चेस्ट की मूवमेंट अलग होती है और ये सेगमेंट की मूवमेंट ऑपोजिट होती है, इसे flailchest कहते हैं। अगर तीन से ज़्यादा ribfractures हो गए हैं और पेशेंट को ब्रीदिंग वगैरह में डिफ़िकल्टी होती है ओल्डर पेशेंट्स को, तो उनमें भी फिक्सेशन कंसिडर किया जाता है। अगर फेलियर ऑफ मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया, अगर पेशेंट नहीं हील हो रहा, ब्रीदिंग कैपेसिटी कम हो रही है, स्नीजिंग कॉफिंग ब्रीदिंग में ट्रबल होती है, तो भी हम ribfractures फिक्स कर देते हैं। कभी ribfractures को हम कॉन्जर्वेटरी कॉन्जर्वेटिवली ट्रीट करते हैं और वो हील नहीं होते, नॉन यूनियन में चले जाते हैं। ये फ्रैक्चर्स भी अगर पेनफुल हैं तो इन्हें भी हम फिक्स करते हैं प्लेट के ज़रिए। एक और होता है केस जहां अगर किसी इंटरनल ऑर्गन को डैमेज हो गया है, रिब पेनेट्रेट कर गया है और थोरैकोटोमी वगैरह करनी पड़ती है, तो वो ऑर्गन से डील करने के बाद रिब भी हम प्लेट कर सकते हैं। तो अगर सिवियर पॉलीट्रॉमा है और पेशेंट को सिवियर ब्रेन इंजरी है तो हम अवॉइड करते हैं रिब प्लेटिंग, या तो अगर अनस्टेबल स्पाइन है तो हम अवॉइड करते हैं प्लेटिंग। लेकिन प्लेटिंग काफ़ी पॉपुलर हो, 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 हो रहा है अभी, और आप यहाँ एक वीडियो देख सकते हो। ये प्लेट स्पेशल होते हैं, ये बहुत रिजिड नहीं हो सकते क्योंकि इन्हें ब्रीदिंग के टाइम चेस्ट एक्सपेंशन अलाउ करना पड़ता है। At the same time fixation secure होनी पड़ती है कि प्लेट लूज नहीं हो जाए और फ्रैक्चर जल्दी हील हो जाए। तो कौन सी इंजरीज जो होती है चेस्ट की जिसके लिए आपको अलर्ट रहना चाहिए कि इंटरनल ऑर्गन डैमेज हो सकता है? अगर तो फर्स्ट थ्री ribfractures है, high velocity इंजरी है, या स्कैपुला फ्रैक्चर हो गया है, या स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट और रिब फ्रैक्चर हो गए, पोस्टीरियर स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट डिसलोकेशन हो गया है, और more than three unstable rib fractures या फेल flailchest हो गया जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया, तो इंटरनल ऑर्गन इंजरीज हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है चेस्ट में, न्यूमोथोरैक्स हो सकता है। तो एक्सरे तो करते ही हैं, कभी कभार हमें सीटी स्कैन भी करना पड़ता है और ऑर्गन इंजरी हो तो एमआरआई भी करना पड़ता है। ये पेशेंट्स अगर हीमोडायनामिकली स्टेबल नहीं है तो इमरजेंसी सर्जरी में ले जाया जाता है, जहां जो भी प्रॉब्लम है उसे सॉर्ट आउट किया जाता है। और रिब्स अगर अनस्टेबल है या मल्टीपल ribfractures है तो इन्हें हम प्लेट करते हैं। लेकिन बेसिक ribfractures जो ओपीडी में आते हैं वो सिंपल होते हैं, उन्हें हम रिब ब्रेस देते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। ये फर्म डालना चाहिए और ये पेन को काफ़ी कम कर देता है। पहले हफ्ते दस दिन में पेन ज़्यादा होता है ribfractures में, आहिस्ते आहिस्ते over three to six weeks pain ख़त्म हो जाता है।
अगर तो आप ऑस्टियोपोरोटिक हो या उस एज में हो जहां आप आ, की बोन्स वीक हो गई है तो आपको ऑस्टियोपोरोसिस की ट्रीटमेंट भी करनी चाहिए। कई पेशेंट्स आते हैं ओल्डर एज में जो उन्होंने ट्रीटमेंट नहीं किया, उन्हें कभी एक्सेसिव स्नीजिंग या कॉफिंग हो, होती है तो भी रिब फ्रैक्चर हो जाते हैं। That means even the other bones are weak, so osteoporosis की तरफ गौर जाना चाहिए और इसे ट्रीट करना चाहिए। तो ribfractures में एनाल्जेसिया या pain management भी आजकल बहुत एडवांस्ड हो गई है। कई पेशेंट्स जिन्हें एडमिट करना पड़ता है क्योंकि वो ब्रीथ नहीं कर सकते, मल्टीपल फ्रैक्चर्स है रिब के, लेकिन सर्जरी या कराना नहीं चाहते या हम कर नहीं सकते मेडिकल रीजंस के कारण, तो उनमें चेस्ट का एक्सकर्शन इंटैक्ट रखना इंपॉर्टेंट होता है। स्पायरोमीटर से उनको ब्लो करना पड़ता है, लेकिन अगर पेन ज़्यादा है तो वो ये कर नहीं पाते और फिर निमोनिया का रिस्क हो जाता है। तो आजकल pain management कंसल्टेंट्स ब्लॉक्स देते हैं नर्व के। तो जो पॉपुलर ब्लॉक्स है आजकल वो है USG guided paraspinal nerve blocks, फिर Erectorspinae फेशियल ब्लॉक, ये पोस्टीरियर या पोस्टीरियोलैटरल ribfractures के लिए किए जाते हैं, और एंटीरोलैटरल ribfractures के लिए serratusanteriofacial plane block करते हैं। ये ब्लॉक्स में आप कैथेटर भी छोड़ सकते हो और ड्रिप लगा सकते हो ताकि पेशेंट को पेन कम होए और पेशेंट की चेस्ट फिजियोथेरेपी या ब्रीदिंग नॉर्मल होए। एंड थिंग्स हैव एडवांस्ड और ये नए नए ब्लॉक्स आते जा रहे हैं, इससे पेशेंट्स को बहुत मदद हो जाती है। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरे अगले एपिसोड का इंतज़ार करिए। हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।